प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने शुक्रवार के बाद शनिवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत आज पिछली कुंडली के navmansh के साथ उपस्थित हूं। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है, बन के रहिएगा। आरंभ करते हैं आज लग्न, navmansh और dashamnsh कुंडली का अध्ययन। आइए अब आपको सीधे विषय पे लेके आता हूँ। यहाँ मैंने कल इनकी कुंडली का, ये हिमाचल प्रदेश नहीं उत्तराखंड काशीपुर की ये कुंडली थी, जहां मैंने इनकी कुंडली का ये जो चार्ट आप यहाँ पे बना हुआ देख रहे हैं, ये लग्न चार्ट है, ये navmansh है और ये dashamnsh चार्ट है। और इनकी कुंडली का मैंने कल लग्न का विश्लेषण किया था, करीब 45-46 मिनट का कार्यक्रम बना था। पर सिर्फ इसका अध्ययन ही पूरा नहीं होता है, आपको कई बार, प्रत्येक बार, कई बार नहीं प्रत्येक बार, और जितनी भी कुंडलियां देख रहे हो उसमें लग्न के अलावा बाकी के जितने भी चार्ट होते हैं उन्हें भी जरूर ही देख लेना चाहिए। तो यहाँ पे आप जब यहाँ देखते हैं तो ये मकर लग्न की कुंडली बनी थी, जिसमें अष्टम भाव के अधिपति Budh यहाँ के लग्नेश हो जाते हैं। मतलब एक जो है वो एक ऐसा ग्रह जो इस कुंडली के लिए कारक होता है वो इसका स्वामित्व तो संभालता है, और खुद लग्न के अधिपति होकर के जाकर के Budh कहाँ बैठ रहे हैं? अष्टम में। यहाँ पे लग्न के अधिपति कहाँ बैठे थे? नीच के चतुर्थ भाव में। और यहाँ पे लग्न के अधिपति अष्टम में मित्र की राशि में राहु के साथ। मतलब ये एक असंतुष्टि का भाव जागृत करेगा कई बार, या विलंब, या एक तरफा जैसे होता है ना कि एक व्यक्ति बहुत ज्यादा प्रेम करे, दूसरा किसी और से प्रेम करे, या दूसरा किसी तरीके से थोड़ा कम करे, या थोड़ा वो लिबर्टी चाहता हो, बंधन में बंधना ना चाहता हो, ऐसा होता है। यहाँ पे दूसरे भाव के अधिपति दूसरे भाव में बैठे और ग्रहण योग है, इस वजह से थोड़ी बहुत आपस में जो सामंजस्य की स्थिति होती है या जो मेल जिसे कहते हैं वो कमजोर हो सकता है, क्योंकि यहाँ ग्रहण जो है वो बहुत टफ नहीं है। मतलब मैं आपसे बात कर रहा हूं, इधर देखिए 6 डिग्री के केतु हैं और 17 डिग्री के राहु चंद्रमा, तो बहुत ज्यादा नजदीक नहीं, इस वजह से वो एक सामान्य सा कभी कभी ऐसा भाव पैदा करेगा कि होती हैं चीजें सामान्यतया जो damptya में होता है वो ऐसे ही भाव उत्पन्न होंगे। धन वगैरह के मामले में ये चीजें और आपसी सामंजस्य में थोड़ी सी कमजोरी के साथ आगे बढ़े, लेकिन उसका प्रभाव आपके जीवन को बर्बाद और नुकसान नहीं करेगा, ये एक अच्छी बात होगी।
विवाह टूटे नहीं और सामने वाला बिल्कुल ही कस करके पकड़ने वाला है, मतलब एकदम जोरदार, क्योंकि तृतीय भाव में जब नैतिक तत्व के जिम्मेदार ग्रह सूर्य की स्थिति बनेगी तो निसंदेह ये एक अच्छी बात होगी। आपको भी अपनी कुंडली के navmansh को चेक कर लेना चाहिए और ये देख लेना चाहिए कि वहां पे क्रूर ग्रह की राशि बनी है, शुभ ग्रह की राशि बनी है या पाप ग्रह की राशि बनी है। यहां पाप ग्रह की राशि का बनना अच्छा माना जाएगा और अगर वो वहीं बैठा हो तब और भी ज्यादा damptya को लाइफ बेटर मिलती है। आगे बढ़ो, चतुर्थ भाव के अधिपति Budh ही बनेंगे। यहाँ पे अष्टम में बैठे हैं, अपने बल पे ही व्यक्ति सारी चीजें इकट्ठा करेगा और कई बार किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं रहेगा। समझ रहे हैं मेरी बात? मतलब वो damptya के लिए किसी दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं रहेगा, वो खुद के ही पैरों पर सारी चीजें खड़ी करके और खड़ा करना चाहता है। यहाँ shani यहीं बैठे हैं, यहाँ भी यहीं बैठे हैं, पर यहाँ अंतर है, यहाँ नीच के थे, यहाँ वो मित्रस्थ होकर के बैठे हैं, परिवर्तन है। Budh की राशि में shani, shani की राशि में Budh. इसका मतलब है कि ये कई बार जो स्थिति बनेगी यहाँ पे damptya में जो ससुराल का क्षेत्र होगा वो बड़ा ही बेहतर होता है और बड़ा लाभदायक भी होता है, क्योंकि shani की दृष्टि यहाँ पड़ेगी। कुछ लोग ये कहते हैं कि पंडित जी navmansh कुंडली में और योग बनते हैं या dashamnsh कुंडली में दृष्टि के योग बनते हैं। मैंने कहा बिल्कुल बनते हैं। dashamnsh में भी ग्रह की दृष्टि देखी जाती है, navmansh कुंडली में भी ग्रह की दृष्टि देखी जाती है। क्लियर है? पंचम भाव में मंगल और शुक्र का बैठना, जहां यहां के अधिपति यहीं बैठे हैं तो मंगल के पास एक अतिरिक्त बल आ जाएगा स्वतः ही, क्योंकि वो भले ही अपने परम मित्र के साथ नहीं बैठे, सूर्य के साथ नहीं बैठे, गुरु के साथ नहीं बैठे, पर वो क्रमशः एक ऐसे ग्रह के साथ जरूर बैठे हैं जो इस कुंडली के लिए पंचमेश होता है और मिथुन लग्न की कुंडली के लिए वो क्रमशः 12वें भाव का अधिपति होता है, यानी कि सैया सुख भी है और बेहतर है। और यहाँ पे शुक्र स्वग्रही होंगे मंगल के साथ, तो कई बार व्यक्ति के जीवन में कई लोग आते हैं और कई लोगों का समावेश होता है, उसके ऊपर कई लोगों का प्रभाव, उसके साथ कई लोगों की यादें जुड़ी होती हैं और वो कई जगह से प्रेम पाता है। छठे भाव के अधिपति मंगल यहाँ आ रहे हैं, ये थोड़ी सी कमजोरी damptya के बाद पुत्र और पुत्र के स्नेह में या कई बार विलंब या फिर कई बार थोड़े से प्रभाव क्षेत्र में कमजोरी होती है। बहुत ज्यादा व्यक्ति सटा हुआ नहीं रहता है अपने पुत्रों से और अपनी पत्नी से, बहुत ज्यादा चिपका नहीं रहता, मतलब व्यवहारिक धरातल पे बात कर रहा हूं। सप्तम भाव के अधिपति गुरु बनते हैं, वो जाकर के जन्म कुंडली में बैठे हैं कहाँ? एकादशवें भाव में, अपने भाव से पंचमस्थ मित्र की राशि में, और गुरु की दृष्टि यहाँ के लिए बहुत अच्छी, यहाँ के लिए बहुत अच्छी, क्योंकि यहाँ पे मंगल बैठे हैं, और यहाँ के लिए भी बहुत अच्छी, मतलब गुरु की दृष्टि इस कुंडली के लिए बहुत अच्छी होगी। लग्नेश जहां बैठे हैं वहां से गुरु केंद्र में, तो लग्नेश को भी बल मिलेगा, इस राशि को भी बल मिले। और पंचम भाव पे गुरु मंगल शुक्र की स्थितियां कहीं ना कहीं दो शुभ ग्रह, दो अच्छे दो शुभ ग्रह नहीं, दो अच्छे ग्रहों का प्रभाव, तीन अच्छे ग्रहों का प्रभाव पंचम भाव को प्रभावित करे तो ये अच्छी बात होगी। क्लियर है? मतलब अगर मैं इतनी बातें कह रहा हूं तो उसमें यह बात मान लेने की है कि सूर्य की दशा, चंद्रमा की दशा, मंगल की दशा, Budh की दशा थोड़ी कमजोर, परिवर्तन के साथ है तो चीजें आगे बढ़ के मिल जाएंगी। गुरु की दशा अच्छी, थोड़ी बहुत असंतुलन के साथ। शुक्र की दशा पे चर्चा कर देता हूं। शुक्र जो है वो मैंने कहा स्वग्रही हैं, अच्छे बैठे हैं, कमजोर नहीं है, और वो लाभेश के साथ बैठे हैं। लाभ और पंचम के अधिपति का एक साथ बैठना, पत्नी का दिमाग कई तरफ घूमेगा, धन कमाने के लिए कई तरफ उनका इशारा जाएगा। अष्टम भाव के अधिपति बनेंगे यहाँ पे शनि और नवम भाव के अधिपति शनि। अष्टमेश और नवमेश होने का प्रभाव, नवम भाव के अधिपति और अष्टम भाव के अधिपति होने से यहाँ पे अष्टमेश का इन्हों दोष भी लगेगा और इस वजह से माता और सास ससुर इन सब चीजों को कभी कभी परेशानी मिलती है। एक सामान्यतया ये बात कही जा सकती है। और धन संपत्ति के योग बने हैं, ऐसी कोई बात विशेषतया नहीं है। दशम भाव के अधिपति जो है वो गुरु लाभ में बैठे हैं, पंचम स्थान को देख रहे हैं, सप्तम स्थान को देख रहे हैं, तृतीय स्थान को देख रहे हैं। इनकी दृष्टि हर जगह अच्छी जाएगी और हर जगह वो कुछ ना कुछ जैसे एक अच्छा भाव उत्पन्न करें, मिलने में सहयोग करें, पॉजिटिविटी देने का काम करें। उनकी दृष्टि जहां भी जाएगी कुछ ना कुछ सुलभ संकेत दे देगी। पंचम भाव पे प्रेम को जाहिर करने की शक्ति, ऊर्जा अलग तरीके का और damptya को पकड़ में मजबूत रखने की स्थिति, ये सारी चीजें गुरु देंगे। एकादशवें भाव के अधिपति मंगल एकादशवें को देख रहे हैं, ये अच्छी बात होगी जहां व्यक्ति को मंगल की दशा में कई तरीके का धन धान्य आदि प्रचुर मात्रा में मिल जाते हैं। 12वें के अधिपति पंचम में बैठे हैं, सैया का सुख कमजोर नहीं है। ये navmansh कुंडली है। अब तुलना कर लेते हैं कि dashamnsh कुंडली की स्थिति कैसी है। lagn के अधिपति का तृतीय में जाना थोड़ा कमजोर, dhan के अधिपति का अष्टम में जाना, Budh और शनि के साथ करियर जो है वो ऊंचाई पे जाए, पराक्रम ही मांगे और उसमें अपग्रेडेशन भी मांगता है, वो मतलब चाहता है कि आप उसको कुछ दीजिए। ऐसा आपकी कुंडली के dashamnsh कुंडली में जो लग्नेश बने हैं वो कहां बैठे हैं, आप अपने dashamnsh कुंडली को देखिए। वहां ये देखना है कि आपकी कुंडली के जो lagn के अधिपति हैं वो क्या अष्टम में बैठे हैं या वो क्या तृतीय भाव में बैठे हैं। इसका सीधा सा प्रमाण होगा, ये आप कह सकते हैं कि आप अपने करियर से उसकी जब तुलना करते हैं, कंपैरिजन, तो आपको ये बात दिख जाएगी स्पष्ट है कि मैंने अपने करियर में कितने उतार चढ़ाव के दौर देखे हैं। और उस दशा काल में जो आपकी कुंडली का लग्नेश था, उस दशा काल को ढूंढिए कि वो कब आपकी कुंडली में एक्टिव था, आपके जीवन में वो कब एक्टिव था। तो जब आप इस चीज को देखते हैं तो आपको स्वतः ही वो चीजें संज्ञान में आ जाती हैं कि नहीं मैं उस समय कहाँ था, क्योंकि आपसे बेटर तो कोई नहीं जानता। तो आप ये बहुत अच्छे तरीके से समझ लेते हैं कि आपकी कुंडली में दशमेश या या dashamnsh का लग्नेश कैसा गया था और आगे उसकी दशा में कैसे परिणाम देखने को मिल रहे हैं। मतलब इसको आप सही तरीके से अपने आप से ब्रीफ एक कर सकते हो। उसके विस्तृत अध्ययन के लिए किसी ज्योतिषी की आवश्यकता पड़ सकती है जो वो कई एंगल से देखता है, क्योंकि उसके पास सूत्र की संख्या ज्यादा होती है और सूत्र वो ज्यादा जानता है। तो यहाँ पे हो सकता है कि लग्नेश तृतीय भाव में बैठे हो तो थोड़ी बहुत कमजोरी के साथ, क्योंकि वो शुक्र की राशि में, भूमि तत्व की राशि में बैठे हैं तो थोड़ी बहुत कमजोरी रहेगी। यहाँ पे शुक्र है। अब अगर आपकी कुंडली के dashamnsh चैप्टर में, dashamnsh का जो अध्ययन बनता बताता हूँ, वहां पे अगर चतुर्थ भाव में किसी शुभ ग्रह की राशि बनती हो और अगर कोई शुभ ग्रह बैठा हो तो मान के आपको ये चल लेना चाहिए। आप अपने dashamnsh को खोल करके रखना चाहिए उसको अपने सामने, dashamnsh का जो चार्ट है उसमें अगर चतुर्थ भाव में जैसे कि शुभ ग्रह की राशि बनी और शुभ ग्रह बैठे, तो इसका मतलब ये होगा कि व्यक्ति कोई भी काम करेगा उसमें कम से कम थोड़ी बहुत नुक्ताचीनी के साथ वो संतुष्ट रहेगा। क्योंकि यहाँ पे शुक्र जो है वो Budh की राशि में, Budh जो है वो अष्टम में बैठे परिवर्तन कर रहे हैं, तो यहाँ भी परिवर्तन था, यहाँ भी परिवर्तन है और यहाँ पे भी जो है वो नीच के शनि बैठे थे। तो आपको जब भी यहाँ पे देखना है तो एक बार यहाँ भी देखना होगा और यहाँ भी देखना होगा। ऐसी स्थिति निकाल करके आप एक ऑब्जर्वेटिव माइंडसेट के साथ ये ऑब्जर्व कर सकते हैं, या आप उसको अपने दिमाग में उसकी एक इमेज बना सकते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है। उसमें 3 कितना मिला है, 5 कितना मिला है, 1 कितना मिला है, 2 कितना मिला है। 5 में से आप पॉजिटिव लाइन लिखा करिए, ये एक इसकी एक अच्छी बात है। उस पर एक शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ गई, यानी कि एक और अच्छी बात हो गई। वो मित्र की राशि में बैठा है, इसका मतलब एक अच्छी बात और जुड़ गई। वो अपने राशि में बैठा यानी कि और भी ये अच्छी बात हो गई। तो इस तरीके से अगर 5 अच्छी चीजें मिल जाएं तो उसकी दशा में आप अच्छा करने का प्रयास कर सकते हैं। ये कहने का मतलब है। यहां सूर्य राहु के साथ है, वो सूर्य छठे भाव के अधिपति है, मतलब अगर छठे भाव के अधिपति राहु के साथ होंगे तो क्रोध देंगे, और उसके साथ आपको कई बार सरकार से अब तालमेल बनाने के बारे में विचार करना होगा। मतलब आप जब भी कोई काम सरकार से जुड़ करके करेंगे तो आपको ये बात समझनी होगी कि उसके जो पैरेलल आप जाकर के काम, उससे सट करके काम करना चाहते हैं, तो वो आपके लिए जो क्रिएट करती है, जो वो आपको देना चाहती है, उसमें आप कितने उसके साथ समतुल्यता बना करके चल रहे हैं, या फिर सरकार की जो पॉलिसी है वो आपके पॉलिसी से कितने निकट है या मैच करती है। समझ में आ रही होंगी चीजें। मतलब आप कोई भी इलीगल काम नहीं कर सकते, कुछ ऐसी नीतियां आप अपने व्यवहार और व्यवसाय में नहीं ला सकते जो सरकार के खिलाफ हो, क्योंकि यहां सरकार के साथ राहु बैठे हैं जो बहुत ही अच्छे नहीं होते। मतलब आपको सतर्क रहना होगा। जैसे आपने अगर कोई फैक्ट्री खोली, कोई कंपनी खोली, कोई भी अलाउ किया अपने आप को कि मैं ये काम करूं जो सरकार से जुड़ करके या सरकार को अप्रूवल की आवश्यकता, सरकार के अप्रूवल की आवश्यकता है, तो आपके उसके बनाए गए जितने भी टर्म एंड कंडीशन होते हैं उस पर आपको फुलफिलमेंट रखनी होगी, अगर नहीं रखेंगे तो कभी भी उस पर ताला चढ़ सकता है। ये ग्रह यहां यही इशारा कर रहा है। राहु की दशा चलेगी तो हो सकता है कि जब कभी आप इनकम टैक्स ना दें तो दरवाजा खटखटा सकते हैं, ये कहने का मतलब। वहीं सप्तम भाव के अधिपति जो हैं वो शुक्र, वो परिवर्तन में है। शनि मंगल का प्रभाव, ये चीजें एक अलग दायरा देंगी, देखने का, सोचने का, समझने का, एक्सपेक्टेशन जो है वो बढ़ जाता है, तकनीक का ज्ञान बढ़ जाता है, जानकारी बढ़ जाती है। शनि मंगल की दशा में देखने का नजरिया बदलेगा। शनि मंगल की दशा में कई लोग आएंगे, ऑफर मिलेंगे, लोग जुड़ेंगे और आपको अप्रोच करेंगे। उसमें आपको नए नए प्रभाव के लोगों से जुड़ने का मौका मिलेगा, यात्राएं होंगी, काम बनेंगे और कई बार उसमें कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्या भी जुड़ने को दिख सकती है। ये एक आम बात होगी, इसको बहुत ज्यादा जो है वो नहीं देना है। नवम भाव के अधिपति मंगल जन्म कुंडली में पीछे जा रहे हैं और नवम भाव पे गुरु की दृष्टि, ये इस भाव को अच्छी स्थिति में लेके जाएंगे। दशम भाव के अधिपति, कई बार व्यक्ति खुद का व्यवसाय या खुद की नौकरी भी ज्वाइन कर सकता है या चला सकता है। दशम भाव के बाद एकादशवें भाव और 12वें भाव के अधिपति शनि उच्च के, ये कई बार जहां व्यक्ति को कुछ कॉम्प्रोमाइज करने की आवश्यकता पड़ जाती है, कई बार आपको अपनी शर्त टालनी पड़ती है, हटाने की आवश्यकता पड़ जाती है। कई बार आपके जगह पे किसी दूसरे को लिया जा सकता है, कई बार आपके ऊपर दबाव ज्यादा होता है, कई बार आप जो है वो इतना ज्यादा अल्टीमेटली अचानक से मिल जाता है कि आप एक्सपेक्टेशन सोच से भी परे जाकर के आप धन कमा लेते हैं। कई बार आपको अपनी वाणी पे, अपने स्वभाव पे, अपने व्यवहार पे, अपने धरातल पे विचार करने के लिए ये इंडिकेशन देते हैं। क्लियर है? अब दशाओं में चर्चा कर लेते हैं। ओवरऑल जो कुंडली है वो कैसी बन रही है और कितनी तार्किक है, आपके साथ ग्रह कौन कौन से खड़े हैं हमेशा के लिए। अनुशासनात्मक रूप से शनि आपके साथ हमेशा खड़े रहेंगे, मतलब कार्यक्षेत्र के लिए। इसके अतिरिक्त शुक्र बहुत अच्छे रहेंगे आपके लिए जीवन भर, हमेशा ही, वो चाहे कारक हो, अकारक हो, मारक हो, कारक हो, कुछ नहीं है तो है। और Budh आपके साथ आपको देने का हमेशा प्रयास करेगा, चाहे कैसी भी स्थिति में हो। मैं लग्न चार्ट को हटा देता हूं, navmansh को हटा देता हूं, सबको हटा देता हूं, मैं जो बोल रहा हूं वो हाँ तो हाँ। उसके अतिरिक्त आपको आपके अंदर की पॉजिटिविटी कभी भी खत्म नहीं होगी, ये गुरु और सूर्य आपको देते रहेंगे। पर पेट और स्वास्थ्य में अतड़ियों की समस्या, हड्डियों की समस्या, रक्त की समस्या आपको परेशान कर सकती है। सर्दी, खांसी, जुकाम और ठंडी चीजों से बचने और उससे एक अलग बिहेवियर रखना होगा और उन लोगों से दूर जाना होगा। इसके अतिरिक्त आप confuse हो सकते हैं, निर्णय लेने की क्षमता प्रभावित हो सकती है, डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी और क्रेडिबिलिटी पे कभी कभी सवाल उठाए जाएंगे, जिसका कि आपको कभी कभी बुरा भी लगेगा।
इसके अतिरिक्त मैं जो देख रहा हूं, जैसे अगर इसी कुंडली को मैं इस मामले में देखूं कि इस कुंडली में भवन वाहन का सुख कैसा है, तो शुक्र की दशा में, मंगल की दशा में, शनि की दशा में और बुध की दशा में, इनके दशाओं में मतलब अंतर प्रत्यंतर में भी आप इन सब चीजों के खरीदने का प्रयास कर सकते हैं और ये ग्रह आपको देंगे भी थोड़ी बहुत मशक्कत के साथ। मंगल आपकी ऊर्जा थोड़ी खाएंगे और वो आपसे मेहनत ज्यादा कराएंगे। माता पिता के मामले में ये कुंडली माता के दृष्टिकोण से थोड़े स्वास्थ्य में कमजोर दिख रही है, पिता के लिए अच्छी है और पिता यशोवान है, उनकी ख्याति चहुं ओर फैली है और वो आपके साथ हमेशा खड़े रहेंगे, गुरुतुल्य हैं, उनका आदर बनता है। भाग्य का व्यक्ति को सपोर्ट मिलेगा और वो है, पर वो इस चीज पर निर्भर करता है कि व्यक्ति के कर्म कैसे हैं। मैंने ये बात कई बार पहले भी कही है कि आप भाग्य नाम की कोई चीज को हटा दीजिए तो कर्म सबसे ज्यादा आवश्यक होती है, लेकिन उस कर्म को बल और उस भाग्य को बल तभी मिलता है जब दोनों का समावेश होता है। मतलब आपका भाग्य, आपके भाग्य की बात अगर करूं तो वो कर्म के बिना कुछ भी नहीं है और आपका कर्म आपके पिछले भाग्य के बिना, पिछला प्रारब्ध के बिना कुछ नहीं होता। मैंने ये बात कई बार पहले भी कही है, भाग्य के पास अपना बल नहीं होता, वो कर्म के भरोसे और कर्म के बल पे आगे बढ़ता है। अब क्या बताऊं, सब तो बता दिया। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।